नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम H P S S C L T commission 2020 की जो परीक्षा हुई है उसके परीक्षा प्रश्न पत्र को जो हम डिस्कस कर रहे हैं, और इससे पहले हमने दो अपने वीडियो अपलोड कर दिए हैं जिसमें हमने लिटरेचर और साथ ही साथ पहले से जो एक से पचास तक जो सामान्य ज्ञान के हैं उनको डिस्कस कर लिया है। इस वाली वीडियो में हम part-3 लेकर आए हैं और ये एच पी जी के है। इसमें जितने भी हिमाचल जी के के प्रश्न पूछे गए थे 155 से लेकर के 70 तक, उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आपने पहले की दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप HP LT commission के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं, वहाँ पर हमने उसके बारे में डिस्कस किया हुआ है। तो अभी हम देखेंगे 155 से लेकर के 170 तक के प्रश्नों को। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं प्रश्न संख्या 155 से। 155वां प्रश्न है, देखिए यहाँ पर NCERT was established in which year, किस वर्ष में एनसीईआरटी स्थापित हुआ था? तो ये हुआ था देखिए 1961 में, और विकल्प में कहीं भी 1961 नहीं दिया है, तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था विकल्प नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश में कुल जनसंख्या में महिला जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो महिला जनसंख्या का जो प्रतिशत है देखिए ये आपका 49.27%, ठीक है, उनचास दशमलव दो सात प्रतिशत इसका सही उत्तर होना था, विकल्प नंबर बी। प्रश्न नंबर एक सौ सत्तावन है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चंद्रनाहन झील स्थित है? तो देखिए चंद्रनाहन जो झील है यह आपकी जिला शिमला में, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए, है ना। अगर यहाँ पर पूछा गया होता कि चंद्रताल झील कहाँ पर है तब होना था आपका विकल्प नंबर ए लाहौल स्पीति, ठीक है। तो यहाँ पर चंद्रनाहन पूछा गया है। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ अट्ठावनवां, घग्गर हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर है वो है आपका विकल्प नंबर बी सतलुज। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दून घाटी स्थित है? तो ये वाला प्रश्न इस बार पूछा गया था किसी परीक्षा में पहले भी। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर बी सोलन। तो सोलन में है आपकी दून घाटी। प्रश्न संख्या साठ है, एक सौ साठ है देखिए, पिपलू मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो देखिए ये है आपका ऊना जिले में और ये तीन दिन चलने वाला मेला है। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या एक सौ इकसठ है देखिए, हिमाचल प्रदेश में विक्टोरिया क्रॉस के प्रथम विजेता कौन थे? तो विक्टोरिया क्रॉस के प्रथम जो विजेता थे देखिए ये थे स्वर्गीय जमादार लालाराम। विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। 162 प्रश्न है देखिए, गुलेर राजसी राज्य की राजधानी किस स्थान पर थी? तो गुलेर राजसी राज्य की जो राजधानी थी देखिए ये थी हरिपुर। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए। और गुलेर किसको कहा जाता है? ये आपका जो कांगड़ा है उसको कहा जाता है। नेक्स्ट है देखिए, रवीनगढ़ किला किसने स्थापित किया? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है आपका विकल्प नंबर सी, वीर प्रकाश के द्वारा ये किला स्थापित किया गया था। प्रश्न संख्या एक सौ चौंसठ है देखिए, सबरौन के युद्ध 1846 में सिख पराजित हुए थे, तो ये हुए थे अंग्रेजों से पराजित। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए था, ब्रिटिश द्वारा, है ना। 164 देखिए इसका उत्तर है बी। प्रश्न संख्या एक सौ पैंसठ देखिए, कांगड़ा में विनाशकारी भूकंप आया था। तो कांगड़ा में जो विनाशकारी भूकंप आया था, देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में इसको कई बार पूछा जाता है, है ना। यहाँ पर भी इसको रखा गया है इस प्रश्न को। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर ए, चार अप्रैल उन्नीस सौ पाँच। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश में लोकायुक्त कार्यालय की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था 1983 में, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए। अगर आपको लगता है दोस्तों कि कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत हो गए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है जल्दबाजी में कुछ एक प्रश्न ऊपर नीचे हो गए हों, तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं ताकि हर एक विद्यार्थी तक जो सही जानकारी पहुंच सके और वे अच्छे तरीके से अपने मार्क्स को टैली कर सकें। और वैसे भी दो एक दो दिन में आपको जो है इसकी जो ऑफिशियल आंसर की है वो मिल जाती है, तो ज़्यादा आपको घबराने और चिंता करने की बात नहीं है। प्रश्न संख्या एक सौ सड़सठ है देखिए, हिमाचल प्रदेश में साई कोठी जल जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? तो दोस्तों इसका उत्तर एग्जैक्ट मालूम नहीं है, मेरे अनुसार इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो था एन टी पी सी, विकल्प नंबर बी, लेकिन फिर भी श्योर नहीं हूँ। आपको अगर उसका उत्तर मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर आपका बहारा यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई है? तो देखिए ये है आपका विकल्प नंबर डी, वाकना घाट, सोलन। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए एक सौ उनहत्तरवां प्रश्न, हिस्ट्री ऑफ मंडी स्टेट पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए हिस्ट्री ऑफ मंडी स्टेट जो पुस्तक लिखी है ये लिखी है विकल्प नंबर ए मनमोहन सिंह ने, तो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। आखिरी जो प्रश्न है देखिए, लोसर शोना चुकसेन हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो ये है आपका देखिए लाहौल स्पीति। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे हिमाचल जीके के जो प्रश्न पूछे गए थे 155 से लेकर के 170 तक। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उसे ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।